Hello students, good morning to all of you. आप सभी कैसे हैं? जेसी chemistry classes में आज आपका फिर से स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम सरगुजा यूनिवर्सिटी संत गाहिरा गुरु विश्वविद्यालय का Bsc final year में Chemistry का syllabus डिस्कस करने वाले हैं। आज मैं बताऊंगा कि आपको Bsc final year में Chemistry में क्या-क्या पढ़ना है, आपको inorganic में क्या देखना है, organic में क्या पढ़ना है, उसी तरह आपको physical में क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए आज का हम अपना क्लास स्टार्ट करते हैं। तो हम देखते हैं यूनिट वाइज। सबसे पहले देखते हैं हम inorganic chemistry. In inorganic chemistry में आपको क्या-क्या पढ़ना है। ठीक है, तो inorganic chemistry में यूनिट फर्स्ट में क्या दिया है आपका, मेटल लिगेंड बॉन्डिंग। ठीक है, metal ligand bonding in transition metal complex. तो इसमें आपको स्पेशली क्या पढ़ना है, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के बारे में जो आप पढ़ चुके हो। ठीक है, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के कोई ड्रॉबैक देखना है, और ख़ासकर इसमें आपको सबसे ज़्यादा किसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा, crystal field theory C F T, जिसको शॉर्टकट में क्या बोला जाता है, C F T. Crystal field theory के आप के बारे में आपको पूरा कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, कि उसमें स्प्लिटिंग कैसे होता है, कैसे उसमें टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग होगा, कैसे ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग होगा। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा समझने वाला टॉपिक है और बहुत कंसेप्ट वाइज टॉपिक है, तो इसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे मैक्सिमम आपका पूरा जो inorganic का syllabus है ये सी एफ टी पे ही बेस्ड है। अगर स्टूडेंट को सी एफ टी अच्छे से समझ में आ गया तो आसानी से वो inorganic chemistry पढ़ सकता है। ठीक है, उसी तरह इसमें दिया है सेकेंड पार्ट में इसका दिया हुआ है thermodynamic and kinetic aspect of metal complex. ठीक है, तो इसमें स्पेशली बताया गया कि जो कॉम्प्लेक्स है वो किस तरह थर्मोडायनेमिक स्टेबल होता है या उसका काइनेटिक कब स्टेबल होगा, मतलब जो मेटल लिगेंड जो कॉम्प्लेक्स बन रहा है सी एफ टी के द्वारा, उसके, उसकी थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी क्या होगी या फिर उसकी काइनेटिक स्टेबिलिटी क्या होगी। ठीक है, तो ये यूनिट वाइज है, तो यूनिट वाइज में आपको पूरा और पूरा किसके बारे में पढ़ना है, C F T, crystal field theory. ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है C F, C F T, crystal field theory. अब दे-, अब चलते हैं हम लोग यूनिट सेकेंड की ओर। यूनिट सेकेंड में आपको क्या पढ़ना है, magnetic properties of transition metal complex. ठीक है, तो ये भी सी एफ टी पे ही बेस है। ठीक है, इसमें, इसमें भी हम लोग जो मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स है उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। ठीक है, स्पेस जैसे उसको इसमें हम क्या क्या निकालना सीखेंगे, एल एस कपलिंग। ठीक है, एल एस कपलिंग निक-, निकालना सीखेंगे, साथ ही उसके मैग्नेटिक प्रॉपर्टी में कैसे चेंजेस होता है उसका मैग्नेटिक मूवमेंट निकालना सीखेंगे। साथ ही यहाँ एक नया ट-, नया चीज़ आएगा, टर्म सिंबल। ठीक है, टर्म सिंबल भी निकालना आप यहीं पे सीखेंगे। ठीक है, टर्म सिंबल निकालना बहुत ही बहुत ईजी है अगर आप उसको अच्छे से समझ के कंसेप्ट वाइज अच्छे से पढ़ेंगे तो, ठीक है। उसके बाद देखो इसी का सेकेंड, सेकेंड पार्ट दिया हुआ है electronic spectra of transition metal complex, ठीक है, electronic spectra of transition metal complex. तो जो मेटल लिगेंड कॉम्प्लेक्स है उसका इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा कैसे चेंज होता है, ठीक है, उसमें स्पेशली हम लोग पढ़ेंगे डी डी ट्रांजिशन के बारे में, ये डी डी ट्रांजिशन के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग ओर्गेल डायग्राम, ठीक है, इस ओर्गेल डायग्राम, टैनाबो सुगानो डायग्राम, इसमें आपको स्पेशली पढ़ा, पढ़ना पड़ेगा ओर्गेल डायग्राम के बारे में, ओर्गेल डायग्राम, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ओर्गेल डायग्राम। और ये भी बहुत ज़्यादा कंसेप्ट वाइज है, इसको जो अच्छे समझ पड़ेगा, जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ेगा उसी को ही अच्छे समझ आएगा। और ये ओर्गेल डायग्राम पे ही ये पूरा का पूरा यूनिट बेस है, ठीक है। तो ये था आपका कौन सी यूनिट के बारे में, सेकेंड यूनिट के बारे में, ठीक है। ये सेकेंड यूनिट में ये सभी पढ़ना है आपको। उसके बाद, उसके बाद हम लोग चलते हैं, अब चलते हैं हम यूनिट थर्ड की ओर। यूनिट थर्ड में आपको क्या पढ़ना है, ऑर्गेनोमेटेलिक Chemistry, ठीक है, ऑर्गेनोमेटेलिक Chemistry के बारे में पढ़ना है। तो ऑर्गेनोमेटेलिक Chemistry के बारे में ये पूरा का पूरा यूनिट बेस है, जिसमें आपको कैसे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बनते हैं, जिस नाम से क्लियर है, जब कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड किसी मेटल के साथ अटैक जुड़ कर, ठीक है, या ऐड होकर जो कंपाउंड बनाएगा उसी क्या बोलेंगे, ऑर्गेनोमेटेलिक Chemistry, ठीक है। तो इसमें आपको क्या क्या देखना है, स्पेशली क्या क्या पढ़ना है, तो आप इसमें जितने भी मेटल हैं, ठीक है, जैसे लिथियम यहाँ दिया है, लिथियम दिया है, क्या क्या दिया है, लिथियम, ठीक है, लिथियम, लिथियम दिया है। उसके बाद क्या दिया है, एल्यूमिनियम, मरकरी, ये सभी कंपाउंड के बारे में आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। कि ये, ये जो मेटल है, ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसके साथ कैसे मिलके ये ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं, उसके बारे में पूरा डिटेल पढ़ना है आपको, ठीक है। इसमें और किसके बारे में पढ़ता है, पढ़ना है, मेटल कार्बोनिल के बारे में पढ़ना है कि जो मेटल कार्बोनिल है उसका फॉर्मेशन कैसे होता है और वो किस तरह केमिकल रिएक्शन करते हैं। अब चलते हैं हम लोग यूनिट फोर की ओर। यूनिट फोर क्या है, बायो inorganic Chemistry. ये बहुत ही अच्छा यूनिट है और बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है। क्यों? क्योंकि ये हम अपने बायोलॉजिकल फंक्शन या अपने डेली लाइफ से रिलेटेड कुछ चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे कि कौन से एलिमेंटल, कौन से एलिमेंट है या कौन से Chemistry एलिमेंट हैं जो हमारे बायोलॉजिकल फंक्शन या बायोलॉजिकल प्रोसेस में यूज होते हैं, ठीक है। तो हम इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन के बारे में सबको पता है, हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन हमारे जो body part blood, blood cells हैं, ठीक है, उसके लिए यूज है। उसके अलावा हम इसमें सोडियम पोटेशियम के बारे में पढ़ेंगे। सोडियम पोटेशियम पंप आप सभी जानते हो जो हमारे बॉडी में आयन ट्रांसपोर्ट के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। उसके अलावा हम नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में पढ़ेंगे कि जो हमारे नेचर में जो नाइट्रोजन जो 78% प्रेजेंट है उसका फिक्सेशन कैसे किया जाता है, जो राइजोबियम बैक्टीरिया के द्वारा कैसे इसका फिक्सेशन होता है और ये नाइट्रोजन साइकिल कैसे चलता है।
बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और पहले भी पढ़ पढ़ा पढ़ चुके हैं हम लोग, तो इसका बस केमिकल एप्लीकेशन देखेंगे हम लोग, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला चलिए हम लोग लास्ट यूनिट inorganic का यूनिट फाइव। यूनिट फाइव क्या है? Hard and soft acid base. Hard and soft acid base. तो ये एक नया टॉपिक आप लोगों के सामने आ गया है, आ गया है। इससे पहले आप शायद ही इसके बारे में सुने होंगे। तो हार्ड सॉफ्ट एसिड बेस, जिसमें हम लोग स्पेशली साइंटिस्ट पियर्सन, पियर्सन का एसएसएबी प्रिंसिपल बोलते हैं, ठीक है, सिम्बायोसिस, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। जो पियर्सन हार्ड, तो एसिड और बेस एक ही है, लेकिन पियर्सन ने एक नया वर्ड हार्ड और सॉफ्ट वर्ड का यूज किया और उसके बेसिस पे एक अलग ही कंसेप्ट बना दिया जिसको हार्ड सॉफ्ट एसिड बेस प्रिंसिपल बोला जाता है। तो इसके बारे में आपको कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ईजी है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो आपको इसको पढ़ने में मज़ा आएगा। ठीक है, अगला टॉपिक इसी में दिया है, यूनिट फाइव में क्या दिया है? Silicon and phosphorus. Silicon और फास्फोरस के बारे में आप थोड़ा बहुत बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हो, तो इससे आप परिचित हो कि सिलिकॉन क्या है, फास्फोरस क्या है, नाइट्रोजन फास्फोरस जो कंपाउंड बनाता है या सिलिकॉन का जो कंपाउंड बनाता है।
सिलिकॉन्स, तो इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ेगा, इसके स्ट्रक्चर के बारे में और इसके केमिकल रिएक्शन के बारे में। तो ये तो था आपका inorganic chemistry, ठीक है। तो इन inorganic chemistry का अगर syllabus देखो तो पूरे के पूरे जि, जितने भी यूनिट है कंसेप्ट वाइज है, ठीक है। आपको कंसेप्ट वाइज और ध्यान से पढ़ने ध्यान से पढ़ने वाले टॉपिक है। अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो inorganic chemistry काफ़ी इंटरेस्टिंग है और आपको पढ़ने भी मज़ा आएगा और दूसरी बात समझ भी अच्छे से आएगा, ठीक है। और ये जो inorganic का जितने भी टॉपिक है आगे चल के आपको कंपटीशन एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है, इसलिए inorganic chemistry को आपको अच्छे से ध्यान ध्यान लगाकर पढ़ने की ज़रूरत है। अब आगे चलते हैं हम किधर, ऑर्गेनिक chemistry, ठीक है। तो अब यहाँ organic chemistry, organic organic chemistry B S B S C final year में आपको बहुत ज़्यादा केमिकल रिएक्शन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जैसे बीएससी सेकेंड ईयर में आपको बहुत ज़्यादा केमिकल रिएक्शन पढ़ने के पढ़ना पड़ रहा था, बहुत ज़्यादा नेम रिएक्शन पढ़ना पड़ रहा था, जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता था, ठीक है। और बहुत ज़्यादा कई स्टूडेंट के लिए तो काफ़ी ज़्यादा क्या हो जा रहा था, बोरियत हो जा रहा था, ठीक है। तो इसीलिए जो बीएससी सेकेंड ईयर का chemistry को कई स्टूडेंट बहुत ज़्यादा टफ मानते हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ उनको ऑर्गेनिक में बहुत ज़्यादा बड़े बड़े नेम रिएक्शन उनका मैकेनिज्म पढ़ना पड़ता था। लेकिन यहाँ Bsc final year में ऐसा कुछ नहीं है, उतने उतने बहुत सारे आपको नेम रिएक्शन यहाँ पढ़ने नहीं पड़ेंगे, लेकिन यहाँ जितने भी टॉपिक हैं ये कंसेप्ट वाइज हैं, ठीक है, आपको दिमाग में रखने वाली चीज़ है और सभी के सभी कंसेप्चुअल है, ठीक है। इसलिए यहाँ आपको नेम रिएक्शन तो पढ़ने नहीं है, लेकिन जितने भी टॉपिक दिए हैं आपको दिमाग में रखने वाले और सबको कंसेप्ट कंसेप्ट वाइज पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इसमें आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, तो यूनिट वाइज इसको भी स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यूनिट है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, ठीक है। यूनिट फर्स्ट में क्या दिया है, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। तो जैसे वहाँ पे था inorganic में भी था कि ऑर्गेनोमेटेलिक Chemistry, यहाँ पर भी क्या है ऑर्गेनोमेटेलिक, यूनिट फर्स्ट में ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। तो कुछ स्पेसिफिक यहाँ पे क्या पढ़ना पड़ेगा आपको, कुछ स्पेसिफिक कंपाउंड के बारे में आपको डिटेल पढ़ना पड़ेगा। जैसे एक क्या है, एक क्या है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट भी एक तरह का क्या है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मूला क्या होता है आर एम जी एक्स, ये भी एक तरह का क्या है ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड। तो इसके बारे में आपको डिटेल स्टडी पढ़ना, पढ़ना पड़ेगा कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन कैसे होता है, ये कैसे किस तरह केमिकल रिएक्शन करते हैं, इसको बनाने का मेथड, इसका केमिकल रिएक्शन पूरा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद इसी में सेकेंड स्पेसिफिक कंपाउंड है ऑर्गेनो सल्फर कंपाउंड, ठीक है। तो ऑर्गेनो सल्फर कंपाउंड इसका भी पूरा मेथड पढ़ना पड़ेगा, इसका पूरा केम-, केमिकल रिएक्शन पढ़ना पड़ेगा और साथ ही इसका एप्लीकेशन भी देखना पड़ेगा। उसी तरह ऑर्गेनो सिंथेटिक इनोलेट, ठीक है, इनोलेट के बारे में इसको पढ़ना पड़ेगा। जैसे इसमें कुछ रिएक्शन देखना पड़ेगा, जैसे क्लेजन कंडेंसेशन, कीटोइनॉल टोटोमेरिज्म, ये सब के बारे में। तो ये यूनिट वाइज यूनिट वन ये क्या है, ये भी ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड का ही है, पार्ट है, ठीक है। सेकेंड यूनिट में जाएं हम लोग कार्बोहाइड्रेट। तो ये जो कार्बोहाइड्रेट है ये तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आप, आप लोग पहले भी पढ़ चुके होंगे, इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो ग्लूकोज सुक्रोज के बारे में, तो वही यूनिट सेकेंड में आपके लिए फिर से रखा गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ आपको क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा ब्रॉड लेवल में पढ़ना पड़ेगा। तो स्पेशली इसमें आपको क्या क्या देखना पड़ेगा, जितने भी कार्बोहाइड्रेट ग्रुप हैं जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ठीक है, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज, मैनोज, ये सब का आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, स्टीरियो Chemistry, ठीक है। यहाँ आपको क्या पढ़ने का उसका स्टीरियो Chemistry, डी और एल फॉर्म कैसे बनाते हैं, साथ ही साथ ही आपको यहाँ पे क्या क्या पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, इसके स्ट्रक्चर और इसके केमिकल रिएक्शन के बारे में, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर पढ़ना पड़ेगा और इसका केमिकल रिएक्शन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी काफ़ी काफ़ी ईजी है, ठीक है। ये भी काफ़ी इसका स्ट्रक्चर और केमिकल रिएक्शन को पढ़ना पड़ेगा हम लोग को कार्बोहाइड्रेट का, जितने भी ग्लूकोज, फ्रक्टोज, मैनोज और स्टीरियो Chemistry, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्यों? क्योंकि हम लोग जो ग्लूकोज फ्रक्टोज है इसको घर में भी यूज करते हैं, हमारे डेली लाइफ में यूज होने वाले हैं, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। लेकिन ये आपको पढ़ते समय दिमाग में रखने वाली बहुत सारी चीज़ आएंगी जिनको आपको कंसेप्ट बना के दिमाग में रखना है, ठीक है। तो अगर इसको आप कंसेप्ट बना के पढ़ेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, लेकिन अगर इसको आप रटने की कोशिश करेंगे तो ये काफ़ी आपके लिए आगे चल के बोरियत हो जाएगा, ठीक है। अब यूनिट सेकेंड में भी इसका सेकेंड पार्ट देखते हैं। सेकेंड पार्ट, सेकेंड पार्ट में क्या दिया है, फैट, फैट फैट ऑयल एंड डिटर्जेंट, ठीक है, फैट ऑयल एंड डिटर्जेंट के बारे में पढ़ना है। तो ये, ये भी हमारे डेली लाइफ में यूज है कि जो फैट है, ठीक है, ग्लिसरॉल हो गया, ऑयल है, डिटर्जेंट सोप हो गया, डिटर्जेंट, ये इसका मैकेनिज्म कैसे, इसका क्लीनिंग एक्शन कैसे है, ये कैसे जो <clears throat> जो डर्ट है या, या मैल है उसको कैसे, कैसे क्लीन करते हैं, इसका प्रॉपर मैकेनिज्म आपको पढ़ना पड़ेगा, जिसको आप सरफेस Chemistry में B, B S C first year में पढ़ चुके हो, ठीक है। साथ ही इसमें आप लोग ग्लिसरॉल के बारे में देखना पड़ेगा, उसका saponification value, iodine, iodification value, तो फैट ऑयल के बारे में, मतलब उनका स्ट्रक्चर, केमिकल रिएक्शन, ये सभी यहाँ पे आपको देखना है, ठीक है। अब चलें हम लोग किधर चलें, यूनिट थर्ड की ओर। यूनिट थर्ड में क्या है, सिंथेटिक पॉलीमर, ठीक है, सिंथेटिक पॉलीमर। अब सिंथेटिक, सिंथेटिक अगला यूनिट क्या है, यूनिट थर्ड में सिंथेटिक पॉलीमर। तो ये पॉलीमर यूनिट भी आपके द्वारा पहले ही पढ़ा जा चुका है कि पॉलीमर क्या होते हैं, मोनोमर किस तरह से पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ आपको उसका मैकेनिज्म पढ़ना पड़ेगा, उसका मैकेनिज्म पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, कैसे वो <coughs> के आयनिक मैकेनिज्म करते हैं, ठीक है, कैसे वो रेडिकल मैकेनिज्म करते हैं और कैसे जो मोनोमर होते हैं पॉलीमर का फॉर्मेशन करते हैं। उसी तरह कुछ स्पेसिफिक कुछ अलग-अलग टाइप के, जैसे कंडेंसेशन पॉलीमर हो गया, ठीक है, एडिशन पॉलीमर, पॉलीमराइजेशन हो गया, और जिगलर नाटा कैटलिस्ट के ऊपर पूरा जिगलर जो नाटा कैटलिस्ट जो पॉलीमर है उसके बारे में कंप्लीट स्टडी करना पड़ेगा। साथ ही आपको कुछ, कुछ स्पेसिफिक जैसे nylon six six, nylon six, ठीक है, बेकेलाइट, डेक्रोन, ये सभी जो पॉलीमर्स है उनका फॉर्मेशन कैसे होता है, बनता कैसे है, और उनका केमिकल एप्लीकेशन के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये क्या था, यूनिट थर्ड, ठीक है, ये क्या था, यूनिट, यूनिट थर्ड में ही देखो, यूनिट थर्ड में एक सेकंड टॉपिक दिया, सेकंड टॉपिक दिया है क्या, synthetic dye. Synthetic dye, dye के बारे में आप सभी जानते हो। डाई हमारे जो हम घरों में यूज करते हैं, जैसे हमारे बाल, बाल अगर वाइट हो जाते हैं तो हम उनको क्या करते हैं, काला करने के लिए, उसको ब्लैक करने के लिए जैसे डाई यूज करते हैं। देखे हुए घर में जो, जो घरों में हम यूज करते हैं, जैसे, जो हमारे पेरेंट्स कई बार यूज करते हैं, ठीक है, हम देखें कि बाल को काला करने के लिए जो है डाई वगैरह यूज करते हैं, तो वही जितने भी डाई हैं, ठीक है, उसी का हम लोग को क्या करना है, उसका कंपोजिशन पढ़ना है, ठीक है, उसका केमिकल स्ट्रक्चर पढ़ना है, और साथ ही उसका हम लोग को केमिकल फॉर्मेशन देखना है कि वो कैसे बनता है और उसका केमिकल रिएक्शन भी साथ में पड़ता है। तो कुछ स्पेसिफिक डाई यहाँ पढ़ना पड़ेगा आपको, जैसे मेथिल ऑरेंज हो गया, Congo red, malachite green, crystal violet, phenolphthalein, fluorescein, ये सब के बारे में आपको डिटेल में स्टडी करना पड़ेगा, उसकी स्ट्रक्चर जानना पड़ेगा, उसका मेथड जानना पड़ेगा और साथ ही उसका केमिकल रिएक्शन।
अब देखो यूनिट फोर, यूनिट फोर में क्या पढ़ना है, स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब यहाँ एक आपके लिए एक नया टॉपिक स्टार्ट होता है, नए चीज़, ठीक है। इससे पहले आप सेकेंड ईयर तक इसके बारे में कभी सुने ही नहीं थे, कभी पढ़े ही नहीं थे, ठीक है, स्पेक्ट्रोस्कोपी। अब Bsc final year में यही चीज़ है, आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी का एक नया ब्रांच स्टार्ट हो जाता है जिसको आपको कम्प्लीटली ही पढ़ना है, ठीक है, कम्प्लीटली अच्छे से पढ़ना है। और स्पेक्ट्रोस्कोपी बहुत ही ज़्यादा कंसेप्ट वाइज होता है और बहुत ही ज़्यादा दिमाग में रखने वाला चीज़ है, तो इसको आपको बहुत ही ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, इसको आप रट के कभी नहीं पढ़ सकते, ठीक है। अगर इसको आप समझ के पढ़ेंगे, अच्छे से कंसेप्ट बना के पढ़ेंगे तो ये काफ़ी ईजी है, ठीक है। इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं और आसानी से इसमें स्कोर कर सकते हैं। और इतना भी मैं बता देना चाहूँ, बता देता हूँ कि आगे चल के आपको कंपटीशन एग्जाम में स्पेक्ट्रोस्कोपी से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये, ये तो हमारे डेली लाइफ में भी बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। स्पेक्ट्रम, जैसे हम एक्सरे कराते हैं, सीटी स्कैन कराते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और मज़ेदार चीज़ भी है, ठीक है। तो आप आपको पढ़ने में मज़ा आएगा, हाँ पढ़ने मज़ा तभी आएगा जब इसको आप अच्छे से समझ के पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें स्पेक्ट्रोस्कोपी में आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। तो स्पेक्ट्रोस्कोपी फर्स्ट में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के बारे में, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में आपको क्या पढ़ना है, ऑब्जर्वेशन स्पेक्ट्रा, इसमें स्पेशली आपको अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट के बारे में, अल्ट्रावायलेट लाइट के अल्ट्रावायलेट ऑब्जर्वेशन स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में पढ़ना पड़ेगा। इसमें एक है बियर लैम्बर्ट लॉ, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आपको कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। बियर लैम्बर्ट। उसके अलावा इसमें हाइपो हाइपरक्रोमिक शिफ्ट, हिप्सोक्रोमिक शिफ्ट, ये सभी के बारे में पढ़ना, मतलब कुल मिला के अल्ट्रावायलेट लाइट, ठीक है, कुल मिला के अल्ट्रावायलेट लाइट के हमारे यूवी लाइट के बारे में, यूवी लाइट से जो स्पेक्ट्रम बनता है उसके बारे में आपको कंप्लीट स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। उसी के, उसी में इसी का सेकेंड पार्ट है आईआर, इंफ्रारेड, सबको पता है आईआर इंफ्रारेड। तो इसके जैसे आईआर बैंड बनता है, हुक्स लॉ, तो आईआर जैसे यूवी लाइट के बारे में पढ़ना है और साथ ही आईआर लाइट के बारे में भी पढ़ना है। आईआर लाइट से कैसे स्पेक्ट्रम, कैसे आईआर लाइट का कैसे स्पेक्ट्रम बनता है, फिंगरप्रिंट रीजन क्या है, उसके फंक्शनल ग्रुप क्या है। जैसे हम बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप पढ़ते हैं, एल्डिहाइड, कीटोन, ईथर्स, तो सबका क्या होगा, अलग अलग आईआर रीजन मिलेगा, आईआर स्पेक्ट्रम मिलेगा, तो सबके बारे में हमको कंप्लीट स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये काफ़ी डाटा वाइज है, आपको दिमाग में रखने वाली चीज़ है कि किस कौन से फंक्शनल ग्रुप का आईआर डाटा कितने रीजन में मिलता है, ठीक है। तो ये आपको दिमाग में रखने वाली चीज़ है, तो इसको आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद अगला चलते हैं हम लोग यूनिट फाइव, ठीक है। यूनिट फाइव, यूनिट फाइव में क्या दिया है, यूनिट यूनिट फाइव में क्या पढ़ना है आपको, स्पेक्ट्रोस्कोपी टू, ठीक है, स्पेक्ट्रोस्कोपी टू, इसमें क्या दिया है एक एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी। इसमें आपको स्पेशली किसके बारे में पढ़े हैं यूनिट फाइव में एनएमआर, ठीक है, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस। तो ये काफ़ी मज़ेदार टॉपिक है न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस, ठीक है। <clears throat> इसका पूरा आपको कंप्लीट स्टडी पढ़ना पड़ेगा, ये बनता कैसे है, ये स्पेक्ट्रम कैसे निकलता है, <clears throat> ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इजी टॉपिक है। शील्डिंग, डीशील्डिंग इफेक्ट, कैसे कोई भी कंपाउंड अपना स्पेक्ट्रम निकालता है, जैसे कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड दे देगा आपको, इसको बोलेगा इसका एनएमआर स्पेक्ट्रम निकालिए, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार टॉपिक है और आपको जब इसका स्पेक्ट्रम निकालेंगे, किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का एनएमआर सिग्नल निकालेंगे तो अगर <clears throat> तो आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। लेकिन ये भी ये भी समझने वाली चीज़ है और ध्यान लगा कर पढ़ने वाली चीज़ है। जो स्टूडेंट अच्छे से पढ़ेगा, अच्छे से समझ आएगा, वही ये एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के क्वेश्चन को अच्छे से कर सकता है। तो ये कुल मिला के एनएमआर, पीएमआर, ठीक है, ये पूरा के पूरा जो यूनिट है एनएमआर का, ये काफ़ी इजी है और काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। यही आपको स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ने का जो अलग फ्लेवर बोल दें, अलग मज़ा है, ये एनएमआर पढ़ के ही आता है, ठीक है। क्योंकि इसका जो सिग्नल निकालोगे, इसका जब लाइन खींचोगे, ठीक है, जब इसका स्पेक्ट्रम बनाओगे तो काफ़ी क्या। आगे चलते हैं हम लोग physical chemistry की ओर, ठीक है। यहाँ तक तो था ऑर्गेनिक Chemistry, अब आगे चलते हैं हम लोग फिजिकल, physical chemistry में आपको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। फिजिक-, physical chemistry में आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, तो इसका भी हम लोग देखते हैं यूनिट वाइज। तो पहला यूनिट में क्या है, एलिमेंट्री क्वांटम मैकेनिक्स। तो इसमें आपको क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा। जो फिजिक्स या मैथ्स वाले स्टूडेंट हैं उनको यहाँ थोड़ा ज़्यादा ईजी पड़ेगा, और जो बायो वाले स्टूडेंट हैं उनको थोड़ा ज़्यादा यहाँ ध्यान लगा के पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, या उनको ज़्यादा मेहनत करने की प-, मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ उनके लिए एक अलग ही टर्म आ जाता है क्वांटम मैकेनिक्स, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर बायो वाले भी अगर इसको ध्यान लगा के अच्छे से पढ़ेंगे तो ये आसानी से पढ़ा जाने वाला टॉपिक है। मतलब फिजिकल पोर्शन है तो सबको पता है कि जो बायो वाले स्टूडेंट हैं उनको तो फिजिकल में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। लेकिन ये अगर फार्मूला वाइज है तो अगर इसको ध्यान लगा के पढ़ेंगे तो वो ये भी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको de Broglie equation, Heisenberg principle के बारे में पढ़ना है, one D two D box के बारे में पढ़ना है, श्रोडिंगर इक्वेशन के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ये सबको आप बीएससी फर्स्ट ईयर में थोड़ा मोड़ा पढ़ चुके हो तो उसका थोड़ा ब्रॉड लेवल में यहाँ पे आपको दिया गया है, वही चीज़ आपको यहाँ पे ब्रॉड लेवल में पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। अगले चलते हैं हम लोग यूनिट सेकेंड की ओर।
तो यूनिट्स यूनिट्स यूनिट सेकंड में क्या दिया है, एलिमेंट्री क्वांटम मैकेनिक्स, ठीक है, एलिमेंट्री क्वांटम मैकेनिक्स। तो इसमें आपको स्पेशली एमओटी थ्योरी के बारे में पढ़ना पड़ेगा, मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी के बारे में पढ़ना पड़ेगा कि उसका क्वांटम एप्लीकेशन क्या है, ठीक है, क्वांटम मैकेनिक्स में एप्लीकेशन क्या है, जैसे <clears throat> पूरा S P two S P three जो हाइब्रिडाइजेशन है उसका एल सी ओ प्रिंसिपल कैसे बनेगा, ठीक है, उसका बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल में क्या डिफरेंस होंगे, ठीक है। कुल मिला के आपको यहाँ एम ओ टी और क्वांटम मैकेनिक्स का कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स फार्मूला बोल दें या इक्वेशन बोल दें, वो वो चीज़ यहाँ पे आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये भी थोड़ा सा बोल दे तो ये थोड़ा सा बोरियल टॉपिक है, ठीक है। क्वांटम मैकेनिक्स सेकंड बोल दे तो और क्या होगा, थोड़ा सा बोरियल लगना, लगने लगता है क्योंकि बहुत सारे अलग-अलग टाइप के इक्वेशन पढ़ने को पड़ते हैं। फिर भी इसको आपको ध्यान लगा के पढ़ेंगे तो आप ऑटोमेटिक आपको इस, इस टॉपिक में भी इंटरेस्ट आ देगा। उसी तरह हम लोग यूनिट थर्ड देखते हैं, ठीक है। यूनिट थर्ड देखे हैं स्पेक्ट्रोस्कोपी फर्स्ट। यूनिट थर्ड में क्या है, स्पेक्ट्रोस्कोपी फिर से देखो, फिजिक्स में भी, physical chemistry में भी आ गए आपका स्पेक्ट्रोस्कोपी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या पढ़ना, क्या पढ़ना पड़ेगा, जैसे दिया है रोटेशनल स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, रोटेशनल स्पेक्ट्रम, वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम, ठीक है, वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ना पड़ेगा और रमन स्पेक्ट्रम के बारे में। तो ये जो यूनिट थर्ड पूरा आपको rotational spectrum, vibrational spectrum, Raman spectrum के बारे में कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। कैसे किस कोई भी मॉलिक्यूल रोटेशनल स्पेक्ट्रम देगा, जैसे सबको पता है मॉलिक्यूल क्या करते हैं, रोटेट करते हैं, उसी तरह वाइब्रेट भी करते हैं, ठीक है, वाइब्रेट भी करते हैं तो वाइब्रेशन जो स्पेक्ट्रम मिलेगा उसको वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम बोलेंगे। रोटेशनल रोटेट करने से, घूमने से जो स्पेक्ट्रम मिलेगा उसको रोटेशनल स्पेक्ट्रम बोलेंगे। और <clears throat> रमन स्पेक्ट्रम, रमन स्पेक्ट्रम तो सभी पढ़ चुके हो, <clears throat> साइंटिस्ट सी वी रमन के बारे में सब जानते हो, जो सी वी रमन जो साइंटिस्ट है, ठीक है, जिनके नाम से क्या बनाया जाता है, साइंस डे बनाया जाता है। सी वी रमन जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया था, रमन स्पेक्ट्रम दिया था, ठीक है, उन्हीं के नाम से इनको रमन स्पेक्ट्रम बोला जाता है। तो इसके बारे में कंप्लीट पढ़ना है। रमन स्पेक्ट्रम तो आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा क्योंकि <clears throat> ये हमारे देश के जो साइंटिस्ट थे, ठीक है, उन्होंने दिया था और बहुत ही अच्छे, अच्छी तरह समझाया था कि क्यों जो इलेक्ट्रो रेडिएशन या लाइट के <clears throat> स्कैटरिंग से <clears throat> किस तरह उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, चेंजेस होती है, <clears throat> कैसे उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, चेंज होती है। तो ये रमन स्पेक्ट्रम पढ़ने में आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। साथ ही रोटेशनल वाइब्रेशन स्पेक्ट्रम ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, ठीक है, अगर इसमें बहुत ज़्यादा आपको फॉर्मूला पढ़ना पड़ेगा और वो याद रखने वाले फॉर्मूला है, ठीक है, तो इसको भी आप आसानी से अगर समझ के पढ़ेंगे तो बहुत ही ज़्यादा ईजी टॉपिक है, लेकिन आपको दिमाग में रखने वाला और समझने वाला टॉपिक है। अगला, अगला चले यूनिट फोर।
ठीक है, यूनिट फोर में क्या दिया है, spectroscopy two, spectroscopy two, spectroscopy first में हम लोग रोटेशनल, वाइब्रेशनल और रमन स्पेक्ट्रम के बारे में देखे। स्पेक्ट्रोस्कोपी टू में आपको इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम देखो दिया है। अब फोटो Chemistry के बारे में पढ़ना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रम में कैसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होता है, कैसे, ठीक है, वही एमओटी का ही कुछ है, फ्रैंक कॉन्डोन प्रिंसिपल, ये सब के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, कैसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होता है। साथ ही फोटो Chemistry में आपको जेब्लोन्स्की डायग्राम मेन है एक, ग्रोथस, ड्रॉपर लो, ये सब के बारे में पढ़ना है। फोटो Chemistry समझते हो ना, किसी भी, किसी भी मेटल में क्या होता है, जब लाइट पड़ने से उसमें कैसे फोटोकेमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, उसमें कैसे चेंजेस होगा, कैसे वो उसमें केमिकल चेंजेस होगा या फिजिकल चेंजेस होगा, उसी को कुछ साइंटिस्ट ने आ, समझाने की कोशिश किया था। जैसे जेब्लोन्स्की ने एक डायग्राम के थ्रू समझा, आइंस्टीन हो गया, ग्रोथर ड्रॉपर हो गया, तो उसके सभी लो को, उसका केमिकल रिएक्शन, उनका उसका क्या केमिकल चेंजेस एक आता है, क्वांटम यील्ड, ये सब के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। तो एक ये फोटो Chemistry तो काफ़ी मज़ेदार टॉपिक है और आपको पढ़ने में ये मज़ा आएगा, ठीक है। अब ला अब चलते हैं हम last unit, physical physical properties and molecular structure, ठीक है, physical property and molecular structure. तो जो भी कंपाउंड है उसका फिजिकल प्रॉपर्टी और मोलिकुलर स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस होता है, तो इसमें आपको स्पेशली डायपोल मोमेंट के बारे में पढ़ना पड़ेगा। साथ ही उसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, कैसे वो पैरामैग्नेटिक शो करता है, डायमैग्नेटिक शो करता है या पैरामैग्नेटिक शो, फेरोमैग्नेटिक शो करता है, इस सब के बारे में क्यों कैसे चेंजेस होता है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी और उसको कैसे डिटरमाइन किया जाता है, उस ये सब के बारे में पढ़ना है। साथ ही इसमें एक अलग से भी टॉपिक दिया गया है, solution, dilute solution and colligative property के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। सॉल्यूशन के बारे में पढ़ चुके हो आप, Raoult's law, freezing point depression, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट इवोल्यूशन, ये सबको आप लोग क्लास ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो। क्लास ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो कि सॉल्यूशन में कैसे चेंज होता है, उसका उसका बॉइलिंग पॉइंट कैसे बढ़ जाता है, ठीक है, उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट हिमांग हिमांक कैसे क्या हो जाता है, कम हो जाता है, वही सभी टॉपिक को आपके उसी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी को आपको यहाँ फिर से पढ़ना है। राउल्ट लॉ, यही सब, वही सब के बारे में आपको फिर से यहाँ पर आपको पढ़ना है। तो ये था आपका Bsc final year का एक कंप्लीट syllabus, ठीक है, inorganic, organic और फिजिकल का, ठीक है। ये क्या था आपका पूरा कंप्लीट syllabus. तो आप बताओ ये Bsc 2nd year से आप, आपको हार्ड लगा कि इजी लगा, ठीक है। ये मेरे आप ये तो मैं बता दिया, ठीक है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे को ये Bsc 2nd year के कंपेयर में मेरे को Bsc final year का थोड़ा इजी लगता है, थोड़ा, ठीक है, इजी तो है लेकिन ये बहुत ज़्यादा कंसेप्ट वाइज हैं, ठीक, कंसेप्ट वाइज हैं और समझने वाले टॉपिक इसमें ज़्यादा हैं, ठीक है। अगर कोई स्टूडेंट इसको अच्छे से इसका कंसेप्ट क्लियर करता है, अच्छे से इसको समझ के पढ़ता है, तो Bsc final year का जो सिलेबस है वो क्या है, काफ़ी इजी है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। अब आप मुझे बताओगे कि आप, आपको Bsc final year का सिलेबस कैसे लगा, ठीक है। आप कमेंट सेक्शन में बताओगे कि आप बी एस, आपको Bsc final year का सिलेबस कैसे लगा, आपको इजी लगा, टफ लगा, BSc, compare to Bsc 2nd year के कंपेयर में आपको इजी लगा कि टफ लगा, ठीक है। तो ये था, ये था Bsc final year का कंप्लीट सिलेबस। आप इसको अपने दोस्तों को, ठीक है, अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर कीजिए, जो भी Bsc final year के स्टूडेंट हैं उनको ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। और आपको मेरा बताना, डिस्कस करना आपको अच्छा लगा, समझ में आया तो आप, आप मुझे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ठीक है। चलो, थैंक यू।